प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर से और अंतिम दौर तक कुछ ऐसी परेशानियां होती हैं जो गर्भवती महिलाओं को झेलनी ही पड़ती हैं। उनमें से एक समस्या है कमर दर्द की समस्या, और ये समस्या गर्भवती महिलाओं को प्रेगनेंसी के शुरुआत से लेकर प्रेगनेंसी के अंतिम दौर तक झेलनी पड़ती है। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में कमर दर्द होना कुछ खास संकेत देता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में कमर दर्द क्या संकेत देता है। जानने के लिए वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। प्रेगनेंसी के नौवें महीने में गर्भवती महिलाओं के शरीर में बहुत से बदलाव हो चुके होते हैं। इस दौरान उनका पेट काफी बाहर निकल चुका होता है और गर्भ में शिशु भी अब काफी बड़ा हो चुका होता है, यानी कि उसका पूरा विकास हो चुका होता है। यहाँ तक कि अब आपके शिशु ने मूवमेंट भी थोड़ा कम कर ली होती है और गर्भ में शिशु का आकार बड़ा होने की वजह से और गर्भाशय के फैलने की वजह से गर्भवती महिलाओं को कमर में और पेट के निचले हिस्से में इस दौरान दर्द होने लगता है। इसके साथ ही इस दौरान बेबी ड्रॉपिंग भी हो जाती है, यानी कि शिशु अपना हेड डाउन कर लेता है, जिसकी वजह से नीचे के पोर्शन में और कमर में काफी ज्यादा दर्द होने लगता है। और इसके अलावा कभी-कभी ऐसे में गर्भवती महिलाओं को सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है। तो गर्भाशय का आकार बढ़ने और शिशु का आकार बढ़ने की वजह से कमर दर्द होना बहुत ही ज्यादा नॉर्मल है, तो इसको लेकर आपको इस दौरान बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन प्रेगनेंसी के नौवें महीने में आपको कुछ सावधानियां जरूर रखनी चाहिए। जैसा कि इस दौरान ध्यान में रखने वाली बात ये होती है कि आपको चलने फिरने में, उठने बैठने में और टहलते समय काफी सावधानी रखनी होती है। और प्रेगनेंसी के नौवें महीने में तो वॉक करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है, लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप टहलने के लिए जाती हैं तो आपको बीच-बीच में विराम जरूर लेना है। अगर आप बीच-बीच में विराम नहीं लेंगी तो इससे आपकी कमर दर्द की समस्या और भी ज्यादा बढ़ सकती है। साथ ही अगर आपको उठना या फिर बैठना है तो आपको किसी न किसी चीज का सहारा लेकर ही उठना बैठना है। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखें कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में भी आपको बाएं करवट लेकर ही सोना है। इससे आपकी कमर दर्द की समस्या में काफी आराम मिलेगा और साथ ही आपको सांस लेने में भी काफी आसानी होगी। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपको बहुत ज्यादा कमर दर्द की समस्या हो रही है तो ऐसे में आपको क्या-क्या उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहला उपाय है आपको इस दौरान तेल से अपने कमर की मालिश करनी है। ध्यान आपको ये रखना है कि तेल की मालिश आपको हल्के हाथों से करनी है, जिसके लिए आपको सरसों के तेल में अजवाइन या फिर मेथी के दाने डाल देने हैं और उन्हें गर्म कर लेना है। और जब ये तेल ठंडा हो जाए उसके बाद आपको हल्के हाथों से अपने कमर की मालिश करनी है। इससे आपको कमर दर्द में काफी राहत मिलेगी। आप चाहें तो मालिश किसी एक्सपर्ट से करवा सकती हैं, लेकिन अगर आप अपने हाथों से मालिश करती हैं तो आपको ये अंदाजा रहेगा कि आपके पीठ पर कितना प्रेशर पड़ रहा है। और इस दौरान आपको बहुत ज्यादा प्रेशर डालकर मालिश नहीं करनी है, बिल्कुल हल्के हाथों से मालिश करनी है। इसके अलावा दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान आपको पानी पीने की सलाह दी जाती है और खासकर प्रेगनेंसी के नौवें महीने में आपको आठ से लेकर दस ग्लास तक पानी का सेवन जरूर करना है, क्योंकि अगर इस दौरान आप पानी का अच्छे से सेवन करती हैं तो इससे आपकी बहुत सारी समस्याएं जैसे कि कमर में दर्द की समस्या, पेट में दर्द या सीने में जलन की समस्या, कब्ज की समस्या में आपको आराम मिलता है, क्योंकि पानी इस दौरान आपके शरीर को हाइड्रेट रखता है और आपकी बॉडी में जो भी टॉक्सिन्स होते हैं उन्हें बाहर निकालने का काम करता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि प्रेगनेंसी के दौरान कमर दर्द की समस्या क्यों होती है और इसके लिए आप क्या उपाय कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर जरूर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।